एक दफा का जिक्र है कि एक आदमी के पास एक गधा था जिस पर वो नमक लादकर मंडी बेचने जाया करता था। मंडी तक जाने के लिए उसको एक नदी से गुजरकर जाना पड़ता था। आदमी और गधा मंडी की तरफ रवाना हुए। जैसे ही गधा नदी के बीच में पहुंचा तो उसका पांव फिसला और वो नमक समेत पानी में गिर गया। नमक पानी में शामिल होते ही घुल गया। आदमी ये देखकर बहुत परेशान हुआ और घर वापस जाने का सोचने लगा, क्योंकि अब मंडी जाने की कोई जरूरत न रही। अगले दिन आदमी फिर से नमक लादकर मंडी की तरफ रवाना हुआ, मगर इस बार कामचोर गधा जानबूझकर नदी में बैठ गया। सारा नमक घुलकर नदी में बह गया। गधे का वजन फिर से कम हो गया। आदमी को गधे की मक्कारी समझ में आ गई। अगले दिन उसने गधे की पीठ पर नमक के बजाय रुई का एक बड़ा सा गट्ठा लाद दिया और उसे मंडी की ओर ले चला। लेकिन गधा तो गधा ही था। नदी आते ही उसने फिर से वही चाल चली। लेकिन बच्चों, ये क्या, रुई के गट्ठे में पानी भर गया और गधे का बोझ कई गुना बढ़ गया। अब तो उससे चलना भी बहुत मुश्किल हो गया। जब गधा ना चल पाया तो आदमी ने डंडे से उसकी खूब पिटाई की। फिर कभी गधे ने पानी में गिरने की कोशिश नहीं की। तो बच्चों, इससे हमें यह सबक मिलता है कि अगर हम सुस्ती की वजह से अपने काम को टालते हैं तो हम और ज्यादा परेशानी और मुसीबत में फंस सकते हैं। इसीलिए काम से जी चुराने वाले को कामचोर कहते हैं।